Hi friends, welcome back to Lija's food world. आज मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए kaju namak pare, या जिसे मसाला काजू भी कहते हैं। ये बहुत टेस्टी होता है और आप इसे कोई भी फेस्टिवल में बना सकते हैं। मैंने जिस तरीके से बनाया है, अगर आप उसी तरीके से बनाएंगे तो आपके namak paare भी काफ़ी खस्ता और कुरकुरे बनेंगे। और आप इसे एयर टाइट कंटेनर में 1 महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो जल्दी से देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं।
तो फ्रेंड्स, kaju namak pare बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक बोल लिया है, इसमें जाएगा 2 कप मैदा। अब मैं इसमें डालूंगी 1/4 कप सूजी। सूजी हम इसलिए डालते हैं ताकि हमारा जो namak paare है वो खस्ता बने। आधा टीस्पून नमक, 1 टीस्पून अजवाइन डाल रही हूँ इसमें। इसे अच्छी तरह से मिक्स करें। अब हम इसमें डालेंगे आधा कप तेल। तेल के बदले में आप घी भी डाल सकते हैं। और इसे अच्छी तरह से मिक्स करना है। तेल की मात्रा हमने सही क्वांटिटी में ली है क्या नहीं, वो जानने के लिए हम मिक्सचर को थोड़ा सा हाथ में लेंगे और इसे ऐसे प्रेस करके देखेंगे। तो अगर ये बंध जाए ऐसे, तो इसका मतलब है कि तेल हमने सही क्वांटिटी में ली है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे। पानी को हमें एक साथ सारा नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है। और पानी जो मैंने ली है वो थोड़ा हल्का गर्म पानी होना चाहिए। इसका हमें एक सेमी सॉफ्ट डो बनाना है। तो मैंने इसका डो बना दिया है। अब हम थोड़ा सा तेल इसके ऊपर अप्लाई करेंगे ताकि ये ड्राई आउट ना हो जाए, और इसे एक 10 मिनट तक रेस्ट पर छोड़ देंगे। तो जब तक ये रेस्ट पर है, हम masala namak paare के लिए एक मसाला प्रिपेयर करते हैं। तो मैंने एक बोल लिया है, इसमें जाएगा आधा टीस्पून काला नमक, आधा टीस्पून सादा नमक, आधा टीस्पून काली मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा टीस्पून आमचूर पाउडर और आधा टीस्पून चाट मसाला। और इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और इसे हम साइड पे रख देंगे। तो 10 मिनट हो चुके हैं, हम चेक करते हैं। तो आटे को हम थोड़ा और गूंदेंगे 2 मिनट के लिए और इसको 2 पोर्शंस में हम डिवाइड कर देंगे। और अब हम एक पोर्शन को लेकर बेलेंगे। तो एक पोर्शन को मैंने यहाँ पर किचन के एक साफ प्लेटफॉर्म पर रख दिया है। आप चकले पे भी कर सकते हैं, क्योंकि इसमें हमें कोई मैदा नहीं डस्ट करना, डायरेक्टली बेलना है, क्योंकि इसमें हमने तेल डाला था तो काफ़ी मॉइस्चर है। हमें ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना है और एकदम पतला भी नहीं। तो मैंने इसे बेल दिया है, इसकी जो थिकनेस है वो इतनी होनी चाहिए। अब हम क्या करेंगे, क्योंकि हमें इसे काजू का शेप देना है, तो आप घर पे कोई भी अवेलेबल बॉटल का कैप हो वो आप ले सकते हैं, या फिर आपके पास अगर कटर हो छोटा सा तो वो भी आप ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने कैप लिया है। तो जैसे मैं शेप देती जाऊंगी आप देख लेना, आपको उसी तरह से शेप देना है। तो बॉटल के कैप का आधा पोर्शन बाहर और आधा पोर्शन हमें अंदर रखना है इस तरीके से, और इसे ऐसे ज़ोर से हमें प्रेस करना है।
तो ये निकल जाए, ये पोर्शन हमें निकाल देना है और उसी तरीके से हमें सारे डो को कट करना है, जैसे मून शेप होता है उसी तरीके से। देखिए इस तरीके से, तो दिखने में ये हाफ मून या काजू की तरह लगता है। और इसे साइड पे आप एक प्लेट पे रखते जाएं। और इसी तरीके से हम सारे शेप्स कट करेंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने सारे डो को शेप्स दे दिया है। तो अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो उसके लिए आप गैस पर तेल रख दीजिए गर्म होने के लिए। तो फ्रेंड्स, तेल गर्म हो चुका है। अब गैस के फ्लेम को लो पे ही रखिए, क्योंकि हमें ये जो नमकीन है ये लो फ्लेम पर ही फ्राई करना है। तो जितना हमारे तेल में आ जाए हमें उतना ही डालना है। हम इसे इसलिए लो फ्लेम पर फ्राई करते हैं क्योंकि अगर हम इसे हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे तो ये बाहर से एकदम से गोल्डन ब्राउन हो जाएगा और अंदर से कच्ची रह जाएगी। इसे 2 मिनट तक के लिए छेड़िएगा नहीं, ये धीरे धीरे करके फ्लोट होने लगेगा। तो तब हम इसे टर्न करेंगे। हम इसे धीरे धीरे ऐसे हिलाएंगे और इसे हमें तब तक फ्राई करना है जब तक कि हमारे सारे जो शेप्स हैं वो गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो फ्रेंड्स, ये लाइट गोल्डन ब्राउन कलर हो गया है। इस स्टेज पर हमें लगातार स्पून को चलाना है ताकि ये इवनली गोल्डन ब्राउन हो जाए। तो फ्रेंड्स, गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो इस स्टेज पे हम इसे निकाल देंगे और हमारा namak paare तैयार है बिल्कुल। और इसी तरीके से हम सारे namak paare को फ्राई करेंगे। तो हमारा सेकेंड बैच भी फ्राई हो चुका है, तो हम इसे भी डिश आउट कर देंगे। तो फ्रेंड्स, kaju namak paare बनकर तैयार है। तो मैंने इसको 2 पोर्शन में डिवाइड किया है क्योंकि एक पोर्शन मैंने बच्चों के लिए निकाल के रखा है और एक पोर्शन में मैं मसाला डालूंगी। देखिए फ्रेंड्स, ये कितना खस्ता बना है। तो मसाला जो हमने तैयार किया था उसमें से मैं 1 टेबलस्पून डाल रही हूँ। जब आप मसाला डालेंगे तो उस स्टेज पे डालिए जब थोड़ा सा namak paare गर्म हो। अगर आप एकदम ठंडे में डालेंगे तो वो कोट नहीं होगा प्रॉपरली। तो फ्रेंड्स, मैं आपको एक तोड़कर बताती हूँ। देखिए कितना खस्ता और कुरकुरा है। तो आप ये namak paare को ज़रूर ट्राई करें और मुझे अपना फीडबैक बताएं। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करें, और अगर मेरे चैनल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ करें। तो फिर मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye, take care and happy cooking.